नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ doctor Sunil Dewangan, joint replacement surgeon, joint disease specialist, sports medicine specialist and lifestyle expert, Ortho Joints Raipur, Chhattisgarh से। आज हम समझते हैं एक हेल्दी लिविंग के लिए जंक फ़ूड क्या होता है और हेल्दी फ़ूड क्या होता है। हम समझने की कोशिश करेंगे कि दोनों में फ़र्क क्या है और उसका फ़ायदा क्या है। तो मिस्टर जंक फ़ूड, हम दोनों फूड को नाम देंगे, एक mister junk food and mister healthy food, क्योंकि वो फाइनली आपको mister junk and mister healthy बनाते हैं। कौन इसको फॉलो करते हैं, इनकी ताकत क्या है, इनकी कमजोरी क्या है, मिस्टर हेल्दी फूड क्या है, उसके फॉलोअर्स क्या हैं, उसकी ताकत क्या है, उसकी कमजोरी क्या है, और दोनों में जीतेगा कौन, दोनों में फ़ायदेमंद क्या है, दोनों के रिजल्ट्स क्या हैं, ये हम देखते हैं। So come to mister junk food. What is junk food? Food जिसमें कैलोरी बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है और न्यूट्रिशन बहुत कम होता है, पुअर होता है, उसे हम जंक फ़ूड कहते हैं। इसमें बहुत ही कम न्यूट्रिशन वैल्यू होती है और ये नॉर्मली इसमें फैट, शुगर, नमक और कैलोरीज की मात्रा ज़्यादा होती है और प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स जो कि न्यूट्रिएंट्स, अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उसकी मात्रा इसमें काफ़ी कम होती है। और यदि हम इसके फॉलोअर्स, मतलब इसमें कौन-कौन से फूड आते हैं उसको देखें, तो जितने स्वीट डेजर्ट आते हैं, डेजर्ट मतलब जितने स्वीट डिशेस होती हैं, जिसमें आइसक्रीम है, केक्स हैं, मिठाइयाँ हैं, ये सारी चीज़ें आती है। स्नैक फूड्स जिसमें बिस्किट्स, मोस्टली जिसमें बेक्ड फूड आते हैं, ये cookies and donuts and biscuits and breads, ये सारी चीज़ें इसी में आती है। तीसरा होता है कैंडीज़, चॉकलेट्स एंड कैंडीज़ जो होती है, जिसमें केवल और केवल शुगर की मात्रा होती है, कलर्स होते हैं और आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं, ये कैंडीज़ एंड बार्स आते हैं। दूसरा होते हैं क्रैकर्स एंड चिप्स, जो पैक्ड होते हैं, चिप्स होते हैं, क्रैकरिंग फूड्स होते हैं, तो जो जितने इंस्टेंटली अवेलेबल होते हैं ये सारे लगभग इसमें आते हैं। इसके पश्चात होता है फास्ट फूड्स, तो जो खाना ऑलरेडी जल्दी तैयार हो जाता है और जल्दी खा लिया जाता है उसे हम कहते हैं फास्ट फूड। और ये नॉर्मली बहुत लो क्वालिटी प्रिपरेशन होते हैं, फास्ट बनते हैं, नॉर्मली ठेले में, खोमचे में या फिर इवन रेस्टोरेंट्स वगैरह में आजकल जो खाने का ट्रेंड है उसमें यदि हम देखेंगे तो ये फास्ट फूड, पिज़्ज़ा, पेस्ट्रीज़ और इवन जो बेक्ड चीज़ें हैं, जिसमें दूसरा आपका आता है बर्गर और रोल्स, इस टाइप की चीज़ें जो होती है बहुत फास्ट होती है, चाइनीज़ आइटम मोस्टली कहा जाए।
फिजी सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, जितने सॉफ्ट ड्रिंक्स आते हैं जिसमें एरिएटेड होता है, ये सोडा मिला होता है, जिसमें आप समझते हैं आपको एक है ना अलग से किक मिलता है, जो नेचुरल ड्रिंक्स नहीं होते, ये इसमें मोस्टली शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। इनके इम्पॉर्टेंट मतलब इनके फ़ायदे, इनके पावर पॉइंट्स क्या हैं, इनकी मजबूती क्या है, ये बहुत वर्किंग टाइम के कारण होते हैं और ये फास्ट फूड के रेस्टोरेंट्स हर जगह मिल जाएंगे आपको, इजीली अवेलेबल मिलता है। क्यों? क्योंकि इनको प्रिपरेशन टाइम कम रहता है, ये जल्दी से जल्दी कस्टमर को मिल जाते हैं। जहीं कहीं भी जाते हैं, शॉप में जाते हैं, ठेले में जाते हैं या किसी फूड कोर्ट में जाते हैं, आपको जल्दी मिल जाता है। और बहुत सारी फीमेल्स आजकल बाहर काम कर रही हैं, तो आपके फूड के घर में मिलने के चांसेस कम हो जाते हैं, जो वर्किंग पैटर्न है उसके कारण से, जो नेचुरल फूड है, घर में फूड कुक नहीं कर पाते तो जल्दी से करने के लिए बहुत आसान होता है। दूसरा, आपके रूटीन में जो भी खाना पीना कर रहे हैं आप, मोनोटोनस हो जाता है, जिसके कारण से आप बोर हो जाते हैं, तो उसको चेंज करने के लिए बहुत ही आसान तरीका सा होता है। दूसरा, ये बहुत टेस्टी और डिलीशियस होते हैं। और इसके पश्चात आजकल इस चीज़ों का ट्रेंड क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये बहुत कमर्शलाइज्ड हैं और बहुत ही कम मात्रा में इसका प्रोडक्शन, मतलब कम वैल्यू में प्रोडक्शन किया जा सकता है और इसका फ़ायदा फाइनेंशियली बहुत अच्छा होता है। अब इनके बैड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, वीक पॉइंट्स क्या हैं, हम ये देखते हैं कि जो अपने फैमिली ट्रेडिशंस हैं, जो अपने हेल्दी ट्रेडिशंस हैं, जो साथ में खाने के, ये नॉर्मली हम इन सब के कारण ख़त्म कर लेते हैं। और इसके कारण से हमें जो हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है उसमें सिंपल है, डायबिटीज़ है, हार्ट डिजीज़ है, हार्ट की प्रॉब्लम है, मोटापा है, ओवरवेट है, डाइजेशन की प्रॉब्लम है, आपको थकान, एक लेजीनेस होता है और उसके साथ न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी। तो कुल मिला के पूरे शरीर की बैंड बज जाती कहिए आप, पूरा शरीर आपका डिस्ट्रॉय होने लगता है एंड उसकी हेल्दी चीज़ें ख़त्म होने लगती है और इसके कारण से आपके बैड इफ़ेक्ट्स पड़ने लगते हैं आपके ब्रेन में, आपके मेमोरी में, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, आपका मूड बदलता है, डिप्रेशन में चले जाते हैं, बोन की क्वालिटी ख़त्म हो जाती है। तो इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें आपकी इसमें शुरू होती है। और इनके इंग्रेडिएंट्स यदि हम देखें, इनके अंदर क्वांटिटी क्या होती है, तो ये फूड सेफ्टी जो है उसके आधार पे ये एक तरीके से ऐसी चीज़ें होती है जो आपको एडिक्ट करते हैं कि आप कुछ भी लेंगे तो बार-बार आपको खाने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे एक बार मीठा खा लें तो आपको मीठा बार-बार खाने की कोशिश करेंगे। तो जो सेफ्टी फूड सेफ्टी नॉर्म्स हैं वो इन इनडायरेक्टली कहिए आपको एक गलत आदत डालते हैं जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं। अब इनके विजुअल इफ़ेक्ट्स आप सिंपल देख सकते हैं, धीरे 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 आप मोटापे की तरफ बढ़ते हैं और आप मोटापे का जो इफ़ेक्ट है वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि भाई मोटापा मूलतः कोई बीमारी नहीं है, लेकिन मोटापा कई बीमारियों की जड़ है, जिसमें ब्लड प्रेशर है, आपका कार्डियक प्रॉब्लम है, उसके कारण इनडाइजेशन है, उसके कारण हार्ट अटैक होता है, स्ट्रोक होता है, बोन की वीकनेस होती है। मतलब मोटापा सारे जड़ों की समस्या है, डायबिटीज़ बढ़ जाता है आपका, थायराइड की प्रॉब्लम होती है, ये सारी चीज़ें आपको फिर मोटापे के कारण उत्पन्न होती है। सो, अब हमें क्या सोचना है कि बेसिकली देखें कि आप केवल बैठे बैठे इन सब चीज़ों को खा रहे हैं तो कुल मिला के आप अपने शरीर का सत्यानाश कर रहे हैं। अब आते हैं हम कि who is mister healthy food, who is powerful food, who is the natural and good food. तो हेल्दी फूड जो होता है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं आपके कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, प्रोटीन्स, मिनरल्स, ये एसेंशियल रूप में बहुत सेहतमंद रूप में उपस्थित रहते हैं और ये आपके हेल्थ को सपोर्ट करते हैं। यूजुअली आप देखेंगे कि ये फ्रेश होते हैं या बहुत ही कम प्रोसेसिंग होती है और नेचुरल रूप में ये मिलते हैं। और इसके इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं, जो इनके जो तत्व होते हैं इनके अंदर, ये आपको कभी बीमारी की तरफ आगे नहीं ले जाते। आप इसे भले किसी भी रूप में लें। इसके जो फॉलोअर्स हैं, कहना चाहिए इनके जो प्रकार हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें यदि हम देखें तो कुछ मात्रा में ब्रेड हैं, कुछ पास्ता है, राइस, ये सारे फॉरेन कंट्रीज़ के हिसाब से बताया जा रहा है। लेकिन यदि हम हिंदुस्तानी कल्चर के हिसाब से देखें तो होल ग्रेन सीरियल अनाज जो होते हैं, जो कि पूरा का पूरा अनाज के रूप में हम जो भी प्रिपरेशन लेते हैं, ये सारा का सारा हमारे नेचुरल फूड में आता है। दूसरा, fruits and vegetable, they are the blessings to the human kind. Why I am telling you तो this is blessing to mankind, because ये यदि नहीं होता तो आप समझिए कि आपकी लाइफ में अच्छी चीज़ें बिल्कुल नहीं थी। इसके कारण आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है, स्ट्रेंथ बढ़ती है, आपकी रेजिस्टेंस बढ़ती है, लड़ने की क्षमता बढ़ती है, आप बीमार नहीं होते हैं। और यदि आप हेल्थ पैटर्न को प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो आपका शरीर हमेशा स्वस्थ रहता है। So fruits and vegetables, they are really a blessing to a mankind. Milk and dairy products, ये भी समझिए एक अमृत की तरह है। इसमें आप देखेंगे कि मिल्क है, आपका पनीर है, चीज़ है, क्रीम, ये सारी चीज़ें आती है। और ये बेसिकली आप देखेंगे तो they are originally बहुत लो फैट होता है इसमें, लेकिन कमर्शियली इसको प्रोसेस करके इसमें फ़ैट कंटेंट चेंज किया जाता है या इनकी अच्छी चीज़ें निकाल दी जाती है। और यह कहिए कि कमर्शियली इनको सेल करने के लिए इसको बदनाम किया जाता है पैकेज करके या उसमें कुछ कुछ इंग्रेडिएंट्स इसके चेंज करके। मीट प्रोडक्ट, जो मांस मछलियाँ होती है, इसमें आप पूरा देखें कि तो मीट है, पोल्ट्री है, मतलब जो अंडे हैं, चिकन है, फिश है, और इसके साथ ये सारी जो चीज़ें होती है, ये पूरा का पूरा जो मीट प्रोडक्ट है, they are good source of your calcium, protein, ये बहुत ही रिच होते हैं। सो ये यदि आप देखें तो इसकी स्किन निकाल दी जाए, स्किनलेस जितने प्रोडक्ट्स होते हैं जो नॉन वेजिटेरियन फूड है, ये बहुत ही हेल्दी तरीके से आपको अवेलेबल होते हैं। फिर आता है फैट्स एंड शुगर। ये यदि लिमिटेड क्वांटिटी में लिया जाए, अनसेचुरेटेड फैट जिसको हम बोलते हैं दे आर हेल्दी फैट्स, और ये थोड़ी मात्रा में शुगर ली जाए तो they are really very good. हमको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि जो प्रोसेस्ड फैट होता है नॉर्मली वो सैचुरेटेड होता है और अनप्रोसेस्ड होता है, जो ये नेचुरल फॉर्म में जो पाया जाता है वो मोस्टली अनसेचुरेटेड होता है। सेम कंडीशन आपकी ऑयल की होती है, रिफाइंड ऑयल यदि आप यूज़ करते हैं तो वो सैचुरेटेड होता है, they are not good fat. और यदि हम इसे अनसेचुरेटेड फैट के रूप में लेते हैं, अनरिफाइंड लेते हैं, तो they are very good for our health. तो इसके फॉलोअर्स यदि हम देखें तो दे ये बहुत ही beside each other, because no single one can provide all nutrients, तो कोई भी एक फूड कंप्लीट नहीं होता, तो ये एक दूसरे को सप्लीमेंट करते हैं। तो यदि हम मिक्स फ्रूट लेते हैं, मिक्स फूड लेते हैं, मिक्स न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, तो ये सारी चीज़ें मिलके एक दूसरे की कमी को पूरा करते हैं और आपके बेस को, आपकी बॉडी बिल्डिंग को, आपके हेल्थ को बहुत अच्छे से सपोर्ट करते हैं। और समझिए एक पिरामिड की तरह होता है, जिसमें आप देखें कि यदि हम बेस की तरफ जाएं तो इसमें पूरे सीरियल्स अनाज होते हैं, फिर दूसरे लेयर पे हम यदि कहें कि ये वेजिटेबल्स और फ्रूट्स होते हैं, फिर आते हैं आपका मीट एंड जो मिल्क प्रोडक्ट्स होते हैं। इस तरीके से यदि आप देखें तो ये पूरा पिरामिड होता है। तो ये पिरामिड का शेप आपको ये शो करता है कि नीचे की जो चीज़ें हैं उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होगी और जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं उनकी क्वांटिटी लिमिटेड हो जाती है। क्योंकि यदि हम पिरामिड को रिवर्स कर देंगे तो यदि भी इन्हें भी हम यदि अधिक मात्रा में या अनलिमिटेड मात्रा में या अनकंट्रोल्ड मात्रा में लें तो आपके शरीर में मोटापे जैसी समस्या हो सकती है, जो कि एक्स्ट्रा कैलोरीज लेने के कारण होती है। इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो पावर पॉइंट्स हैं, इनके जो प्लस पॉइंट्स हैं, ये क्या-क्या हैं। यदि हम नेचुरल हेल्दी फूड्स को बहुत प्रॉपरली फॉलो करते हैं, अच्छी क्वांटिटी में फॉलो करते हैं, तो ये आपके लंबे समय से होने वाली जो बीमारियां हैं, जिसमें से ब्लड प्रेशर हैं, डायबिटीज़ हैं, हार्ट की बीमारियां हैं, ब्रेन का स्ट्रोक है, जो ब्रेन में अपन खून जमना या ब्रेन की नस का फटना जिसे कहते हैं, ये सारी चीज़ों को ये रिड्यूस करते हैं। ये आपके नॉर्मल बॉडी फंक्शन को चलाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये आपके वाइटल प्रोसेस के लिए और सस्टेन ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके मोटापे के रिस्क को कम करते हैं। इसके साथ साथ आपके जो फूड का राइट बैलेंस है, जिसमें विटामिन्स एंड मिनरल्स है, ये बहुत अच्छे से उसको मैनेज करते हैं। साथ ही यदि आप हेल्दी होते हैं, इस नेचुरल फूड्स लेते हैं, हेल्दी फूड्स लेते हैं, तो आपका स्ट्रेस भी बेटर होता है, आप मेंटली भी कूल रहते हैं और रिलैक्स रहते हैं। इनके वीक पॉइंट क्या हैं? ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट ये है कि यदि आप इसे आउटसाइड फूड की तरह खाना चाहें तो रेस्टोरेंट्स वगैरह में ये बहुत मुश्किल होता है। इसके लिए आपको मेहनत ये करनी होती है कि आपको प्लान करना होगा, प्रिपेयर करना होगा और इसे आपको घर में प्रोसेस करें तो बहुत अच्छा है। और बाहर इसका मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। इवन यदि हम केवल अनाज और सब्जियाँ और बाकी चीज़ें, इन्हीं चीज़ों को हम रेस्टोरेंट में भी जाके खाएँ तो वो इसकी गार्निशिंग, इसके अंदर इसको दिखाने के लिए, इसको चमकाने के लिए, सुंदर करने के लिए, टेस्टी बनाने के लिए चीज़, इसमें जो बहुत सारी चीज़ें हैं जो यूज़ करते हैं, एक्सेसिव फैट्स एंड कलर्स और इवन कुक करने के बाद पुरानी चीज़ें यूज़ करते हैं, ये आपको हार्मफुल पहुंचाता है। तो ये नॉर्मली यदि आप घर में हेल्दी बनाते हैं तो ही ये बहुत अच्छा और हेल्दी हो सकता है, बाहर इसके चांसेस कम हो जाते हैं। दूसरा, इसको बनाने का, प्रिपेयर करने का टाइम डेफिनेटली ज़्यादा लगता है, so they are not fast foods. Usually healthy meal दिखने में बहुत अच्छे नहीं होते, इसलिए रेस्टोरेंट वगैरह में यदि आप बाहर खाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा समझ जाइए कि यदि ये चमकीला और चमकदार और दिखने में अट्रैक्टिव हो रहा है, आकर्ष हो तो आकर्षित हो रहे हैं, तो वो नॉर्मली बहुत हेल्दी फूड कॉमन सेंस में हम कहेंगे कि नहीं होता। और जो लोग लेज़ी हैं प्रिपेयर करने में, कौन मेहनत करे क्या करें, जो मिल जाता है वो खा लेते हैं, तो उस कंडीशन में ये थोड़ा सा एक आपके लिए नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। बट यदि आप इसे खाते हैं, इसे रेगुलरली फॉलो करते हैं तो you will have a very good health, very healthy body and healthy life. So result क्या है? So the truth is that in our mind we know कि हेल्दी फूड को जीतना है, हम भी चाहते हैं कि हम हेल्दी रहें, लेकिन उसके पीछे जो मेहनत है हम उसे नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है, हमारा मन कई बार ललचा जाता है, हम दूसरों को देखते हैं और आजकल इतनी सारी चीज़ें कमर्शियली आ गई हैं कि ये दिखता है चमकता हुआ, छोटे बच्चों की तरह हम भी ललचा जाते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों से हम भी अट्रैक्ट होते हैं, हमें क्वांटिटी पता नहीं चलती, कई बार हमारा अवेयरनेस कम पड़ जाता है, जिसके कारण से हम इधर उधर की चीज़ें, हमारा ध्यान भटक जाता है। तो यदि हम पुराने अपने संस्कार को, हिंदी संस्कार को, योगा के संस्कार को, आयुर्वेद के संस्कार को यदि हम फॉलो करें तो आपके लिए कुछ नियम बनाए गए हैं खाने पीने के और उसमें आप फॉलो करेंगे तो ये हेल्दी फूड ही उसके अंदर आता है। बट हमारे आज की लाइफ में यदि आप देखेंगे तो junk food is the winner, mister junk food is the winner. In not only that, हम लोग उससे एडिक्टेड हो गए हैं। हम किसी न किसी रूप में अपने जीभ के लिए, अपने मुंह के टेस्ट के लिए, अपने आसपास के कई बार कहना चाहिए कि कंपैरिजन के लिए, कंपटीशन के लिए और कई बार अपनी शोबाजी के लिए इस सारी चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं और उसके कारण हमें काफ़ी कुछ लॉस होता है। तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे फूड कल्चर में मिस्टर हेल्दी फूड को हमें फॉलो करके अपने हेल्थ को बहुत अच्छे से बनाना चाहिए।
और इसके पश्चात होता क्या है रिजल्ट में, यदि हम जानते हैं कि मिस्टर जंक फ़ूड बहुत बेकार हैं, उसके फॉलोअर्स बेकार हैं, सो हम यदि इससे बाहर नहीं निकल सकते, so we should try to work hard. इसके लिए आपका डिटर्मिनेशन इंपॉर्टेंट है, इसके लिए आपका एकदम फिक्स होना, <clears throat> आप अपनी डिसिप्लिन को फॉलो करें और आप स्ट्रिक्ट हो जाएं कि at least six days a week आप यदि मिस्टर हेल्दी फूड को फॉलो करते हैं तो आप मान के चलिए कि आपका पूरा बॉडी हेल्दी होगा and you are going to be mister healthy. So इस आज से मुझे ऐसा लगता है कि आपको मिस्टर हेल्दी फूड को फॉलो करना शुरू करना चाहिए और उसके बैड इफ़ेक्ट्स को आप हटाइए ताकि आगे जाके आप बहुत अच्छी लाइफ और हेल्दी लाइफ जी सकें। फर्स्ट अपने आप को आप तैयार करें कि ये आपके हेल्थ के लिए अच्छा है, because health is wealth. यदि आप हेल्दी हैं तो हेल्दी माइंड, हेल्दी बॉडी सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, because यदि आपका हेल्थ अच्छा है, आपकी बॉडी अच्छी है तो उसमें हेल्दी माइंड होगा, आपको अच्छे से नींद आएगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको कोई बीमारी नहीं होगी, and finally you will get a very calm, comfortable, mentally soothing life. So आपके हेल्दी होने के लिए आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्टी, मतलब आसान रास्ता आसान होता है, वो रास्ता जो कि सिंपल नहीं है, तो जो शॉर्टकट है, जो आसान रास्ता है, वो कभी फ़ायदेमंद नहीं होता। ये ज़िंदगी का रूल है। सो आप एक साथ बहुत सारी चीज़ों को चेंज करने की कोशिश मत करें। यदि आप बहुत अनअवेयर हैं हेल्दी अनहेल्दी के बारे में, तो धीरे धीरे ग्रेजुअली उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करें, थोड़ा थोड़ा चेंज शुरू करें और देखेंगे कि आप कि इस लॉन्ग टर्म में यदि आप इसे एक कहना चाहिए कि लंबे अवधि के प्रोग्राम के रूप में लेंगे, शॉर्ट टर्म, इंटरमीडिएट टर्म और लॉन्ग टर्म, जैसे प्लानिंग सरकार करती है वैसे भी हम अपनी लाइफ की प्लानिंग करें कि धीरे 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 बदलना शुरू करते हैं, you will feel the difference, you will find the healthy thing. और जब आप वो फील करेंगे तो आप उसको समझ पाएंगे। तो अपने डाइट को आप अच्छे से हेल्दी कीजिए और जितना जंक फूड है उसे आप आइडेंटिफाई करके आप रिड्यूस करना ग्रेजुअली शुरू करिए और कोशिश कीजिए कि आप उसे कितना कम से कम लें ताकि आप हेल्दी बने रहें, हैप्पी बने रहें, and finally you will become a responsible healthy citizen to this society, to this world. तो आप प्रोडक्टिव करें। तो जब आप जब भी आप शॉपिंग करने जाएं तो आप अपनी सारी चीज़ें लिस्ट पहले बना लें, अपने पूरे उसमें जो इंग्रेडिएंट्स दिए जाते हैं उसकी लिस्ट पहले बना लें कि आपको क्या लेना है और वो क्यों लेना है। आप जिस चीज़ को लेने जाते हैं उसे आप सोचिए और आप जो शुगर प्रोडक्ट्स हैं उनको कम से कम सेलेक्ट करें। आप कोशिश कीजिए कि प्रोसेस फूड आप बिल्कुल कम से कम लें। आपको लाना है बहुत सारा, मार्केट से आप जा रहे हैं सर, जो जाते हैं तो वहाँ पे आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की मात्रा को आप अपने डेली रूटीन में नॉर्मल खाने के आधे से ज़्यादा मात्रा की तरफ बढ़ाइए और उसके बाद जितनी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स है उसको आप नया नया कोशिश कीजिए, आप अपने हिसाब से उसको इंटरेस्टिंग बनाइए, टेस्टी बनाइए, आपको अच्छा लगेगा। Because आप अच्छा बनाएंगे, आप हेल्दी फूड को यदि टेस्टी बना के खा पाएंगे तो आपको उसका इंटरेस्ट डेवलप होगा। इन बाहर की जितनी चीज़ें हैं उसको आप केवल इसलिए ना खाएँ कि चलो हमें पेट भरना है, क्योंकि आप जिस दिन सपोज़ बाहर जाते हैं, खाना खाते हैं, कुछ नहीं मिलता है, तो बेटर होगा कि आप दो केला लेके चले जाएँ। दो केले से आप पेट भर लें वो ज़्यादा अच्छा है रादर देन आप बर्गर या पिज़्ज़ा खाएँ। तो केला is much safer. केला एक सेब, एक केला एक सेब खा लेंगे, दे आर वेरी गुड, और ये बहुत अच्छा आपको एनर्जी प्रोवाइड कर सकते हैं और हेल्दी भी रखेंगे। आपके बाहर के गंदगी से, मोटापे से, अनहेल्दी चीज़ों से भी आपको बाहर रखते हैं। So you can follow that. So यदि आप जंक फ़ूड खाते हैं एंड आप उसको थोड़ा बहुत भी खाना चाहते हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसे बहुत वाइजली सेलेक्ट करें कि उसमें से कौन सा फूड खाना है और कौन से फूड को नहीं खाना है। और ये सारी चीज़ें मैं आपको कहूँगा कि हमारे लिए तो इम्पोर्टेंट है, बट ये सारे इम्प्लीकेशंस आप यदि बचपन से, छोटेपन से बच्चों में यदि इम्प्लीकेट करते हैं, आपके घर के बच्चों में करते हैं, तो ये आगे आने वाले समय में उनके ग्रोथ के लिए, उनके विकास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है, ताकि वो यदि एक हेल्दी रूप में यदि एडल्ट बनते हैं तो वो आपके लिए, परिवार के लिए, समाज के लिए और देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, आप कोशिश ये करें कि आप जो भी हेल्दी फूड बनाते हैं, कई बार वो इंटरेस्टिंग दिखता नहीं है कि हाँ वही सब्जी, वही रोटी, वही दाल, वही चावल हम खा रहे हैं, तो आप उसको इंटरेस्टिंग करें, उसको थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करें, उसको चेंज करें, बट ध्यान रहे उसके इंग्रेडिएंट्स हम हमेशा हेल्दी की तरफ रखें। सो, आप जैसे देखते हैं कि छोटे बच्चों के लिए हम कुछ कुछ फ़नी मील्स, मतलब देखने में इंटरेस्टिंग एंड अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। सब्जियों में शेप दे सकते हैं, फ्रूट्स में शेप दे सकते हैं, और आपको बच्चों के साथ यदि आप बच्चे बन के खाना खाएंगे तो आपको बहुत वो इंटरेस्टिंग लगता है। So try following all this things, आपको बहुत अच्छा लगेगा। सो सिंपल सी चीज़ है, you are what you eat. जो आप खाते हैं वही आपका दिमाग सोचता है, उसी तरीके। यदि आप बहुत सिंपल सात्विक वेजिटेरियन फूड खाते हैं तो आप सिंपल सात्विक वेजिटेरियन सोचते हैं, सोचते हैं, आप उस तरीके का काम भी करते हैं। लेकिन यदि आप सात्विक भोजन नहीं खाते हैं, आप एकदम काट के मटन, मांस, मछली और ड्राई जंक फूड्स यही सब चीज़ें खाते हैं, तो आप उस तरीके से हो जाते हैं। सो बेसिकली आपकी लाइफ डिसिप्लिन से बाहर चले जाती है। So eat healthy, feel healthy and finally you be healthy. So आज का ये हमारा संदेश है कि यदि आप हेल्दी रह सकते हैं और हेल्दी रहने के लिए आपके मुंह का रास्ता बहुत सुरक्षित है, इसके बाद आपका हेल्थ इम्प्रूव यदि रहता है, आप हेल्दी खाते हैं तो आप, आपका शरीर हेल्दी रहता है। इसके साथ आप एक्सरसाइज यदि आप रेगुलर करते हैं, जिसको हम दूसरे टॉपिक पे कवर करेंगे, तो यदि आप हेल्थ में सबसे पहले खाना अच्छा लेते हैं तो आपकी बॉडी बहुत हेल्दी रहती है, सुखी रहती है, कूल रहती है and that is most important. So आप इसे बिल्कुल फॉलो करें एंड होप ये आपने पूरा लेक्चर जो है बहुत ही बेसिक लेक्चर है, बहुत ही बेसिक साइंस है ये, इसने ये आपने एंजॉय किया है। हम आपको आगे फूड, एक्सरसाइज, डिजीज़ सब के बारे में थोड़ा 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 कुछ ना कुछ आपको बताते रहेंगे, ताकि आप इन सारी चीज़ों को फॉलो करते हुए हमें अपनी लाइफ को, अपनी सोसाइटी को, अपने देश को हेल्दी बनाने में मदद करेंगे। So thank you all today. मैं आपको यहीं पे अब अपने शब्दों को विराम देता हूं और आप हमारे साथ बने रहिए। एक डॉक्टर होने के नाते समाज के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए जो मेरी ड्यूटी है कि जिसमें मैं अपने आसपास के लोगों को यदि अपने ज्ञान से, अपने नॉलेज से हेल्थ प्रोवाइड कर सकता हूं तो ये बहुत बड़ी चीज़ होगी। तो आप भी इसमें हमारी मदद करें और इसको फॉलो करें। Thank you, thanks again. आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करें और इसके साथ आप हमें हमारे साथ कनेक्टेड रहें। सो।